नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का pathfinder पर। तो दोस्तों आज दी i2u2 summit की लीडर्स कॉन्फ्रेंस है, या फिर इसी को west asian quad भी कहा जाता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट इवेंट है एंड हो सकता है आने वाले दिनों में इंडिया की जो वेस्ट एशिया के साथ जो रिश्ते हैं वो काफ़ी ज़्यादा i2u2 के द्वारा कुछ बदलते हुए भी दिखे हैं आपको। तो बहुत ज़रूरी है हम i2u2 के बारे में जानें क्या एग्जैक्टली है ये जिसकी आज लीडर समिट हो रही है। एंड i2u2 वैसे आपको बता देता हूँ, ये चार देशों की गठन है, इसको west asian quad भी कहा जाता है। ये है इंडिया, Israel, I2 और U2 का मतलब UAE एंड the US. तो इन चार देशों की बैठक है, Virtual Summit है, तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। तो आइए आज की क्लास में इसी टॉपिक पर चर्चा करते हैं। दोस्तों मेरा नाम Kinjal Choudhary है, मैं आपका स्वागत करता हूँ pathfinder पर। तो जल्दी से जाएं, जाके चैनल सब्सक्राइब करें। इसके सिवा आप मुझसे मेरे टेलीग्राम चैनल पर जुड़ सकते हैं एंड साथ ही साथ आप मेरे प्लस कोर्स एनवायरनमेंट ज्योग्राफी में भी जुड़ सकते हैं। मंडे टू थर्सडे निकालो प्रीलिम्स 2023 में भी जुड़ सकते हैं। डाउट दरबार है फॉर यूपीएससी एस्पिरेंट्स, जुलाई 14, 15, 16 को 5 बजे, 5 बजे, 8 बजे आप देख सकते हैं। टॉपिक्स भी आपके सामने हैं। तो फ्री डाउट सॉल्विंग सेशन है, तो इसमें आप जरूर जुड़ सकते हैं। बाकी अगर आप अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन लेने का सोच रहे हैं तो यूज the code KC10, जिसके द्वारा आपको मेरी हैंड होल्डिंग गाइडेंस मेंटरशिप मिलती है जब भी आप एक साल या उससे अधिक की प्लस या फिर आइकनिक या फिर कॉम्बो सब्सक्रिप्शन लेते हैं। तो न्यूज़ में क्या है? न्यूज़ में है दोस्तों कि जो भारत की फॉरेन पॉलिसी है वो ऑफ लेट आप अगर देखें तो कुछ नॉर्मल से हटकर, जो कन्वेंशनल जो हमारी नॉन अलाइंड थी उससे कुछ हटकर हम कुछ डिप्लोमेटिक अलायंसेस की तरफ मूव करते हुए दिख रहे हैं। तो उसी में एक रिसेंट डिप्लोमेटिक मूव में हम एक नई समिट जो कि i2u2 जिसका नाम रखा गया है इंडिया, Israel, UAE, US, उसकी आज Virtual Summit होने वाली है। एंड इसमें अगर आप देखें तो इसका जो मुख्य फोकस है वो है इकोनॉमिक ग्रोथ। एंड इंडिया की अगर आप डिप्लोमेसी ही देखें तो उसका हॉलमार्क रहा है, काफी ज्यादा फोकस रहा है इकोनॉमिक ग्रोथ पे एंड साथ ही साथ internal security and external security पर। तो उसी में से बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहने वाला है इकोनॉमिक ग्रोथ का i2u2 में, उस टॉपिक पर चर्चा होने वाली है। तो दोस्तों एक ये न्यू स्ट्रेटेजिक इनफॉर्मल ग्रुपिंग है, याद रखिएगा ये कोई फॉर्मल अलायंस नहीं है, इनफॉर्मल ग्रुपिंग है जिसके द्वारा इंडिया अपना जो कनेक्शन है वेस्ट एशिया में वो और मजबूती के साथ पेनिट्रेट करना चाहेगा। तो आइए आज की क्लास में इसी पर चर्चा करते हैं। तो i2u2 अगर आप देखें तो I2 यानी इंडिया, Israel और U2 यानी UAE एंड the US, ये चार देशों का ग्रुपिंग है, इनफॉर्मल ग्रुपिंग है, इसी को west asian quad भी कहा जाता है। प्रीवियसली इन चार देशों के एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर की भी बैठक हो चुकी है, 2021 में हुई थी। तब उस समिट का नाम रखा गया था international forum for the economic cooperation. पर अब अंतर यूं है दोस्तों कि इस बार जो लीडर्स हैं उस देश के, यानी भारत के प्रधानमंत्री, यूएस के प्रेसिडेंट, ये सब यहाँ पर आने वाले हैं वर्चुअली। इस वक्त खैर समिट हो रही है लेकिन वर्चुअली इनकी मीटिंग होने वाली है।
तो यहाँ पे इस समिट होने के पहले शेरपा लेवल इंटरेक्शंस ऑलरेडी इन चारों देशों के द्वारा हो चुके थे और उसी के द्वारा इस समिट को अब फाइनल शेप दिया जाएगा जब लीडर्स की बैठक होने वाली है। शेरपा लेवल इंटरेक्शन आप कुछ ऐसे समझ सकते हैं, लीडर्स की एक्चुअल मीटिंग होने के पहले इनके रिप्रेजेंटेड इनके रिप्रेजेंटेटिव्स जो होते हैं उनको भेजा जाता है कि वो इनके बिहाफ पर अलग अलग फील्ड में जिस जिस पर जिन मुद्दों पर चर्चा करनी है उन पर वो चर्चा कर लेते हैं, सो that जब लीडर्स आए तो उनके पास ज्यादा बात करने के लिए, इन द सेंस चर्चा करके एक दूसरे को मनाने के लिए, परस्यू करने के लिए, उसके लिए ज्यादा वक्त तो है नहीं, तो इसलिए वो शेरपा करके रखते हैं और ये फाइनल लीडर्स आते हैं और बस साइन करते हैं। तो उसके लिए शेरपा लेवल समिट होती है। तो शेरपा लेवल समिट्स ऑलरेडी हो रखी है, यानी लीडर्स के आज जब मीटिंग होगी उसके पहले ऑलरेडी इस बैठक में क्या-क्या होना है, किस किस टॉपिक पर चर्चा करनी है, क्या-क्या कोऑपरेशन होना है, उन सब पर चर्चा हो चुकी है शेरपास के द्वारा। तो ऑब्जेक्टिव क्या है इसका? तो दोस्तों सबसे पहले तो आप देखें, जैसा मैंने बताया इस ग्रुपिंग का मेन ऑब्जेक्टिव है इकोनॉमिक ग्रोथ। तो उसी में जो कॉमन एरियाज है म्यूचुअल स्ट्रेंथ के, म्यूचुअल इंटरेस्ट के, उनमें इकोनॉमिक पार्टनरशिप हो सके, ट्रेड एंड इन्वेस्टमेंट हो सके एक दूसरे देशों में, उस पर फोकस किया जाएगा। तो जो पर्पस है वो होगा कि एक दूसरे का इंफ्रास्ट्रक्चर मॉडर्नाइज कर सके, low carbon development avenues industries के लिए ढूंढ सके, पब्लिक हेल्थ को इंप्रूव कर सके, क्रिटिकल इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज को डेवलप कर सके, एक दूसरे के साथ कोऑपरेट कर सके एंड ग्रीन टेक्नोलॉजीज को डेवलप कर सके। तो दोस्तों इन टोटल अगर आप देखें तो इन्होंने i2u2 में छह एरियाज आइडेंटिफाई किए गए हैं म्यूचुअल इंटरेस्ट के एंड म्यूचुअल कोऑपरेशन के। पहला है वाटर, दूसरा है एनर्जी, तीसरी है ट्रांसपोर्टेशन, चौथा है स्पेस, पांचवा है हेल्थ एंड छठा है फूड सिक्योरिटी। तो यही छह अगर आप देखें तो एरियाज हैं जिन पर फोकस होने वाला है i2u2 का। एंड इसके लिए कोशिश की जाएगी कि जॉइंट इन्वेस्टमेंट हो इन सेक्टर्स में, सो that ये मिल के इन सेक्टर्स को मजबूत कर सके। तो दोस्तों इसी में अगर आप देखें तो i2u2 summit में कोशिश किया जाएगा जो वेस्ट एशिया है, जिसको मिडल ईस्ट भी कहते हैं, तो वेस्ट एशिया में काफी ज्यादा मजबूती से इंडिया की जो पकड़ है वो और मजबूत हो सके। इंडिया के ऑलरेडी यहाँ पे एलाइज हैं, जैसे आप देख सकते हैं Israel है, वैसे ही आप देखें तो यहाँ पे UAE है, तो ये ऑलरेडी इंडिया के काफी क्लोज हैं, तो इनके साथ हम फर्दर अपनी इकोनॉमी को इंटीग्रेट कर सकेंगे। तो दोस्तों Israel भी अगर आप देखें तो इसी के द्वारा UAE उनका डोरवे होने वाला है, जिसके थ्रू गेटवे होने वाला है, जिसके थ्रू आप देखें तो Israel भी बाकी जो कंट्रीज हैं वेस्ट एशिया में उनके साथ वो और अपने रिश्ते मजबूत कर सके। और इसके लिए अब्राहम एकॉर्ड्स ने ऑलरेडी रास्ते खोल दिए हैं, जब UAE, मोरक्को एंड बहरीन ने Israel के साथ अपने रिश्ते नॉर्मलाइज कर लिए थे। क्या है ये अब्राहम एकॉर्ड्स, तो आइए उसको भी जल्दी से मैं कवर कर लेता हूं। तो दोस्तों इसको Israel, UAE, बहरीन ने सितंबर 2020 में साइन किया था और किसकी मध्यस्थता थी? यूएस की मध्यस्थता थी। तो इसका पर्पस था Israel और इन अरब गल्फ कंट्रीज के साथ जो रिश्ते हैं वो नॉर्मलाइज हो सके। एंड UAE और बहरीन ने Israel में अपने एम्बेसीज भी बनाए और साथ ही साथ एम्बेसडर भी एक्सचेंज किए। साथ ही साथ अगर आप देखें तो इन दोनों इन तीनों देशों ने range of sectors, tourism, trade, health care, security को फोरफ्रंट पे रखा और कहा कि इस पे हम कोऑपरेट करेंगे। और साथ ही साथ अगर आप Israel में देखें तो जेरूसलम में अल अक्सा मॉस्क है जो कि थर्ड होलीएस्ट साइट माना जाता है इस्लाम में, तो वहां पर भी अब इन देशों से जो तीर्थयात्री हैं वो आ सकेंगे और उसको विजिट कर सकेंगे। तो दोस्तों अब यहाँ पर जब हम बात करेंगे i2u2 summit की तो कुछ चैलेंजेस भी उभर के आ रही हैं भारत के लिए, जरूरी है हम इनको भी जानें। तो दोस्तों सबसे पहले तो अगर आप देखें तो हमारा जो ऑलरेडी इस इलाके में जो रिश्ते हैं उसको हम चेंज कर सकते हैं। सबसे पहला तो आता है इसमें ईरान कॉन्ंड्रम। तो अगर आप देखें तो ईरान जो कि आप देखेंगे तो UAE के साथ भी रिश्ते अच्छे नहीं हैं, Israel के साथ भी रिश्ते अच्छे नहीं हैं, USA के साथ भी रिश्ते अच्छे नहीं हैं। वहां पे इंडिया दिख रहा है इन तीनों देशों के साथ अपनी एक इनफॉर्मल अलायंस बना रहा है। तो यहाँ पे कहीं ना कहीं ईरान इससे खुश तो नहीं होगा, जो कि साफ साफ दिख रहा है। तो इस ये भी एक ईरान को कहीं ना कहीं इससे दुख, मतलब ईरान के लिए थोड़ी सी वो इश्यूज रेज कर सकता है और उसका रेमिफिकेशन बाकी एस्पेक्ट्स में हमें देखने मिलेगा। हो सकता है कल को कश्मीर का राग वो वापस अलापना शुरू कर दे, जैसे पास्ट में भी उसने किया है। वैसे ही अगर आप देखें तो सऊदी अरेबिया भी, जो कि इंडिया के साथ काफी क्लोज रिश्ते रखता है, अब सऊदी अरेबिया भी वोकल था इस अलायंस के खिलाफ, उसने बात की है। तो इससे कहीं ना कहीं इंडिया सऊदी रिलेशन में भी कुछ खटास खटास आपको देखने मिल सकती है। तीसरा, कई थिंकर्स कह रहे हैं कि भारत का जो अप्रोच रहा है फॉरेन पॉलिसी का शुरुआत से ही नॉन अलाइनमेंट का रहा है, तो उसमें ये अलायंसेस, पहले क्वाड था, west asian quad है, तो इसकी जगह नहीं होनी चाहिए। तो ये जो हमारा इस्टेब्लिश्ड स्टैंड है उससे हम डाइवर्ट कर रहे हैं, तो ये ऑब्जेक्ट ये ऑब्जेक्शंस भी रेज किए गए हैं। पर यहाँ पे दोस्तों भारत के लिए अगर आप देखें इस वक्त जो i2u2 में हम फोकस कर रहे हैं वो है बायो इकोनॉमी। ये तीनों देश अगर आप देखें तो बायोटेक्नोलॉजी के हब हैं एंड म्यूचुअल कोऑपरेशन इंडिया कोशिश करेगी इन, इन बायोटेक्नोलॉजी के सेक्टर में इनके साथ करने के लिए, सो that हम अपने सेक्टर को बूस्ट कर सकें और आने वाले दिनों में जैसे हम ग्लोबल फार्मा की फैक्ट्री बने हैं दुनिया के लिए, वैसे ही बायो इकोनॉमी के बाद जो बायोटेक सेक्टर है उससे भी जो नई प्रकार की दवाइयां आने वाली हैं उसके लिए भी हम भारत में उसे बनाना शुरू कर सकते हैं। वैसे ही अगर आप देखें तो Israel जो कि एक स्टार्टअप नेशन है उसके साथ हम अपने स्टार्टअप सेक्टर्स को फर्दर कोऑपरेट करवा सकते हैं और साथ ही साथ साइबर सिक्योरिटी में Israel के साथ भी हम क्लोज कोऑर्डिनेशन कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर आप देखें तो अगर हम वेस्ट एशियन कंट्रीज की बात करें तो उनके साथ हमारे रिश्ते लार्जली बायलैटरल रहे हैं, तो यहाँ पे हम उसको मल्टीलैटरल ग्रुपिंग के थ्रू भी फर्दर और मजबूत कर सकते हैं। बाकी वेस्ट एशियन कंट्रीज अगर आप देखें तो ओआईसी का रोल रहता है जिसमें वो अपने रिश्ते मल्टीलैटरल फोरम्स के थ्रू भी रेगुलेट करते हैं, लेकिन इंडिया ओआईसी का जो कि मेंबर नहीं है, तो इसीलिए इंडिया इस west asian quad के थ्रू, i2u2 के थ्रू इन देशों के साथ अपने रिश्तों को और मजबूत कर सकता है। वहीं दोस्तों हमारे जो वेस्ट एशिया के साथ रिश्ते रहते हैं वो भी अगर आप देखें तो काफी ज्यादा एनर्जी स्पेसिफिक है। बस ऑयल खरीदा, ऑयल के पैसे दे दिए, गैस खरीदा, गैस के पैसे दे दिए। तो अब यहाँ पे उन इकोनॉमी में डाइवर्सिफिकेशन आएगा और जब इकोनॉमी में डाइवर्सिफिकेशन होगी तो आने वाले दिनों में जब ऑयल एक मेजर रोल ना प्ले करे इकोनॉमी में, तब भी हमारे रिश्ते इन देशों के साथ मजबूत रहेंगे। तो इस इलाके में भारत अगर आप देखें तो इस इलाके में भारत की पकड़ मजबूत बनी रहेगी, कल जब ऑयल पिक्चर में नहीं रहेगा तब भी। तो ये भी एक मेजर रोल हो सकता है इस i2u2 का। और साथ ही साथ अगर आप देखें तो इंडियन डायस्पोरा है इन देशों में, तो वो इन देशों से रेमिटेंसेस देती है, साथ ही साथ अगर रेमिटेंसेस भेजती है। साथ ही साथ अगर आप देखें तो मिडल ईस्ट खुद एक बहुत बड़ा कंज्यूमर बेस है। UAE में रहने वाले लोग, इंडिया से सब्जियां जाती हैं वहां पे, अलग अलग गुड्स जाते हैं इंडिया से, तो मिडल ईस्ट एक बहुत बड़ा कंज्यूमर बेस भी है जो कि इंडिया के लिए बड़ा इकोनॉमी भी, एक बड़ा मार्केट भी बनकर उभर रहा है। तो जरूरी है इंडिया अपने जो रिश्ते हैं इन देशों के साथ वो डाइवर्सिफाई करे, तो इससे रिश्ते और मजबूत रहेंगे। और ये आने वाले दिनों में भी जब इकोनॉमी बदलेगी, इकोनॉमी की सूरत बदलेगी, तब भी ये वल्नरेबिलिटी उतनी ज्यादा नहीं होगी, इन रिश्तों में आसानी से खटास नहीं आ सकेगी। दोस्तों अगर आप अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन लेने का सोच रहे हैं तो यूज द कोड KC10, क्योंकि जब भी आप ये कोड यूज करेंगे तो आपको सिर्फ 10% ऑफ नहीं, आपको मेरे द्वारा हैंड होल्डिंग एंड मेंटरशिप मिलती है। एंड साथ ही साथ आपको जो गाइडेंस है सारे subjects of GS, essay, geography, option and answer writing में मिलती है। तो आप निश्चिंत होकर ये कोड यूज करें। जब भी आप एक साल या उससे अधिक की या तो प्लस या तो आइकनिक या तो कॉम्बो सब्सक्रिप्शन लें तो use the code KC10 and फिर मुझसे संपर्क करें for hand holding guidance and mentorship. इसके सिवा दोस्तों कॉम्बो फेस्टिवल हम रन कर रहे हैं, अप टू 15% ऑफ है कॉम्बो सब्सक्रिप्शन में। एक साल की प्लस कॉम्बो की कीमत है fifty eight thousand five hundred twenty seven rupees and एक साल की आइकनिक कॉम्बो की कीमत है seventy five one two nine rupees. तो दोस्तों ये कोड यूज करें KC10 for my free hand holding guidance and mentorship. And साथ ही साथ आपको कहना चाहूंगा दोस्तों ये जो सेविंग्स है आपको काफी ज्यादा सेविंग्स मिल रही हैं, 3 साल में भी है, 2 साल में भी है, 18 महीने में भी है, तो अपने हिसाब से आपकी जैसी प्रिपरेशन है उसके अनुसार आप ये सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। सीएसई अश्योर प्रोग्राम भी हम रन कर रहे हैं, 2 साल या उससे अधिक की सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो सीएसई अश्योर मिलता है, जिसमें एक साल अगर आपको मन मुताबिक रिजल्ट नहीं मिलता है 2 साल के सब्सक्रिप्शन के बाद भी, तो आपको एक साल का फ्री एक्सटेंशन मिलता है हमारी ओर से। इसके सिवा दोस्तों आप देख सकते हैं यूपीएससी सीएसई टेस्ट सीरीज भी आपको यहाँ पर देखने मिल रही है। तो mains test series and answer writing program है, ऑप्शनल टेस्ट सीरीज प्रोग्राम है, इन सभी का आप फायदा उठा सकते हैं। यूपीएससी सीएसई अल्ट्रा कॉम्बैट है संडे को, मैकबुक एयर रैंक 1 को है, आईपैड रैंक 2 को है, सैमसंग मोबाइल रैंक 3 को है, 250 लकी पार्टिसिपेंट्स को गिफ्ट कार्ड्स भी मिलने वाला है। तो use the code KC10 and get become part of it. नीचे कमेंट सेक्शन में लिंक है, उसमें एनरोल कर लें। इसके सिवा अनअकैडमी में आप देख सकते हैं वाइडेस्ट चॉइस ऑफ एजुकेटर्स है, लाइव मेंटरशिप है, daily answer writing practice for mains है, तो इन सब का आप फायदा उठा सकते हैं। बहुत सारे हमारे टॉपर्स हैं, आप जैसा स्क्रीन पर देख सकते हैं। 0% EMI पे हैसल फ्री लोन भी आपको अवेलेबल है, फ्लेक्सिबल टेन्योर है, मिनिमल पेपर वर्क है, 2 घंटे में ही अप्रूवल है। दोस्तों यूपीएससी सीएसई बैचेस भी हमारे जुलाई 14 से स्टार्ट हो रहे हैं, बाईलिंगुअल है, इंग्लिश है, 2024 के लिए बैचेस हैं, 2023 के लिए बैचेस हैं, तो इनका फायदा आप जरूर उठाएं and become part of it. इसके सिवा दोस्तों यूपीएससी सीएसई लर्निंग अभी अपग्रेड होने वाला है, कुछ न्यूज़ आपके साथ हम शेयर करेंगे, तो stay tuned. Thank you so much for joining, have a great day.